नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे इस खास कारेकरम में जिसका नाम है लेट्स डू योगा और आपके साथ मैं हूँ ब्रिक्षा आज के इस दोर में glowing skin किसे नहीं चाहिए हर कोई glowing skin का दिवाना है हर कोई चाहता है कि उसकी skin acne free, pimple free, dark spots, dark circles से जो है दूर है एक चमत्ता जो है हर कोई चहरा जो है चाहते हैं उसके लिए हम अलग-अलग products use करते हैं कोई-कुछ लोग तो injections भी लेते हैं ताकि उनकी जो skin है वो glow करें क्योंकि कहते हैं कि चहरा जो है आपकी जो first appearance कुछ लोग उसको बहुत एहमियत देते हैं लेकिन क्या हो कि glowing skin अगर आपको कुछ exercises करने से ही मिल जाए ज़रूरी नहीं कि glowing skin के लिए आपको कुछ products और कुछ cosmetics ही लगाने पड़े घर बैठे भी आप glowing skin पा सकते हैं बस कुछ exercises की ज़रूरत है और आप जो है glowing skin जो की acne free, pimple free जो आप चाहते हैं वो को सकती है तो वही आज के इस episode में हम आपको बताएंगे glowing skin के लिए आप क्या करें तो जो सबसे पहले हम करेंगे वो होने वाला है balloon हमें जो है अपने मुझ से बैलून बनाना है उसके लिए आपको पहले एक गहरी सांस लेनी है गहरी सांस लेने के बाद जब आप सांस ले लेंगे तो अपने जो mouth है उसका balloon बना लेंगे उसको इस तरह से कर लेना है और आगे दो fingers रख लेंगे ताकि वो जो है इसको थोड़ी देर के लिए hold करेंगे और उसके बाद धीरे धीरे जो है सांस को बाहर निकाल देंगे तो कैसे करना है मुव में आपको पहले आप गहरी सांस ले ले इस तरह से मुझ से लेनी है नाक से नहीं लेनी है तो पहले ले लेंगे करते जाएंगे देरे धीरे इसे निकाल देंगे इसे आप रुपीट करें चार से पांच बार तो करते जाएंगे देरे देरे करते हैं करते हैं रिलाक्स ये था बैलून ये जो है इसको आप रिपीट करें सिंपल आप बैट कर सकते हैं कोई भी इंस्ट्रुमेंट की ज़रूरत नहीं है बस सांस को लेना है और अपनी चीक्स को फुला लेना है सांस को बाहर निकाल देना है सेकेंड जो हम करेंगे वह इसी से मिलता जूलता है उसके लिए भी आपको सांस को लेना है लेकिन पहले अपनी लेफ्ट चीक को फुलान है उसके बाद राइट चीक को जब मैं इसको करूंगी तो आपको याद आएगा आपका बच्पन कि हम बच्पन में कुछ यू ही हरकते करते थे और शायद उस टाइम पर आपकी स्किन भी ग्लोइंग रही होगी तो क्या करना है पहले सांस को अंदर लेना है और फिर पहले left to right फिर right to left इस तरह continue करते जाना है तो पहले सांस को भरेंगे अंदर रिलीस कर देंगे फिर से लेंगे रिलीस कर देंगे तो यह था एक चीक पहले एक चीक को फुलाना है फिर उसके बाद सांस को दूसरे में ले जाना है और इस तरह continue करते जाना है अब जो next हम करेंगे वह हम करेंगे तक हम आप देंगे खिश पोस इस पोस को भी अगर आप को याद हो हम इसको बच्पन मे किया खर ले इसके लिए आपको करना है पहले जो है ब्रीद आपन करना है और यहां से जो है इसको अन्दर को फीकम कर लेना है यह अई चो में बहुत रखना है और फिर यह था се है सांस को छोड़ते हुए बाहर को आजाना है तो पहले हम ब्रीद करेंगे अंदर को और इस तरह से कि छोड़ देंगे फिर से एक बार फिर से जब आप इसे करेंगे तो आप देखेंगे फिश टाइब जो है आपका जो पेस की यहां से जो है एक और फिश का मुह पौझ बने गा तो इसे को फिशपोज दो रहने जाता है घिस एक बार लास्ट टाइम कभी लाक्स इसे आप 4-5 आप कर सकते हैं जितना आप का बन करें चार-5 आप और ons तीन यह 4 40 second के लिए और आब जो लास्ट में जो है जो करते हैं बहुती बेसिक सा है जहाँ अपनी अंगलियं काऊ में अपने आप कर यहां तक आप प्रक्राइब यहां तक आप वयाँ यहां से ज़्यादा जोर से नहीं करना बिल्कुल हलकी हलकी तो यह जो चार आज हमने सिंपल से जो स्टेप्स किये थे जिसमें हमने पहले बैलून पोस बनाया फिर टू दा चीक्स किया उसके बाद फिश और उसके बाद टैपिंग ओल अवर दा फिस यह चार बिल्कुल मतलब कि मैं जो लगता है कि 5-10 मिनट लगेंगे यह करने में और अगर आप इन्हें रेगुलर करेंगे यूँ आप देखेंगे कि आपके चेहरे पर एक अलग ही ग्लो नजर आएगा तो अगर आप ग्लोइंग फेस के दिवाने हैं अगर आपको एक चमकता चेहरा चाहिए कि कोई पेंपल एक्टे नहों इनको आप जरूर जो है फोलो करें इन्हें करने की कोशिश करें बहुत है सिंपल है यह तो कोई योग आसन भी नहीं है कि बहुत दिक्त आएगी करने म तो ग्लोइंग स्किन के दिवानों इन चार आसन्स को जरूर कर लें और आगे आपको किन प्रॉब्लम्स पर या किन प्रॉब्लम्स के लिए सिलूशन चाहिए हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं हम आपके लिए वो शो लेकर आएंगे कि आपको क्या प्रॉब्लम थी और इसके लिए क्या solution हो सकता है तो आज के ये episode था glowing skin पर जो कि आज का लोग हर कोई चाहता है glowing skin तो आज के episode में फिलहाल इतना ही जुड़े रहे हमारे facebook page जल अंदर केसरी के साथ और हमारे show let's do yoga के साथ आज के लिए इतना ही मुझे दीजिए इजाज़त नमस्काट